हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Career Tech Funda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं rajasthan junior instructor के विभिन्न ट्रेडों पे जो भर्ती निकली थी उसमें किस ट्रेड में टोटल कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं और किस ट्रेड का एग्ज़ाम कब होना है उसके बारे में हम यहाँ पर डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे वीडियो की हर अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। तो जो भी स्टूडेंट्स कोई फॉर्म फिल करते हैं तो उनके मन में एक चीज़ रहती है कि उनका एग्ज़ाम कब होना है। अगर आपको डेट पता होती है तो आपके जो प्रिपरेशन है वो और बेहतर हो जाती है। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं जूनियर इंस्ट्रक्टर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, साफ-साफ इमेज नहीं दिख रही है, लेकिन मैं आपको डिटेल्स बताते चल रही हूँ, ठीक है। तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स जो ट्रेड है उसमें टोटल आपके एक सौ अट्ठावन पोस्ट थी, वैकेंसी थी एक सौ अट्ठावन, और इसमें फॉर्म टोटल कितने फिलअप हुए हैं तो तेरह सौ सड़सठ यानी thirteen hundred, thirteen hundred forty seven, सड़सठ नहीं सैंतालीस है, thirteen hundred forty seven form total यहाँ पर फिलअप हुए हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के ट्रेड में। और इसकी एग्ज़ाम कब होना है तो इसका एग्ज़ाम आपका सोलह नवंबर को, सोलह नवंबर दो हज़ार तेईस को होना है। नेक्स्ट जो ट्रेड है वो है कंप्यूटर लैब या आईटी लैब। इसमें टोटल पोस्ट जो थी वो दो सौ दो थी और इसमें टोटल फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं सोलह सौ छाछठ यानी sixteen hundred sixty six form total यहाँ पर फिलअप हुए हैं कंप्यूटर लैब के अंदर। और इसका एग्ज़ाम भी कब होना है, सोलह नवंबर दो हज़ार चौबीस को ही होना है। नेक्स्ट ट्रेड जो है वो है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का। इसमें दो सौ उन्नीस टोटल पोस्ट थी और इसमें कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं टोटल पचपन सौ पाँच फॉर्म फिलअप हुए हैं। और इसका एग्ज़ाम भी आपका तेईस, इसका एग्ज़ाम तेईस नवंबर दो हज़ार चौबीस को होना है। नेक्स्ट जो ट्रेड है वो है इंजीनियरिंग ड्राइंग का। इसमें टोटल जो वैकेंसी थी वो सौ वैकेंसी थी और इसमें फॉर्म आपके कितने फिलअप हुए हैं तो इकतीस सौ बारह फॉर्म टोटल यहाँ पर फिलअप हुए हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर। और इसका एग्ज़ाम कब होना है, एक दिसंबर को होना है, एक दिसंबर दो हज़ार चौबीस को इंजीनियरिंग ड्राइंग का एग्ज़ाम होना है। यहाँ पर हर ट्रेड का एग्ज़ाम अलग-अलग डेट को होना है, ठीक है। नेक्स्ट जो ट्रेड है वो है वायरमैन का। वायरमैन में टोटल जो वैकेंसी थी वो कितनी थी, नब्बे वैकेंसी थी और इसमें फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं, यहाँ पर फॉर्म पच्चीस सौ छियालीस फॉर्म यहाँ पर वायरमैन के अंदर फिलअप हुए हैं। और इसका एग्ज़ाम कब होना है, जनवरी फरवरी दो हज़ार पच्चीस में। एग्जैक्ट डेट इन्होंने नहीं दी है, बट जो वायरमैन का एग्ज़ाम है वो आपका दो हज़ार पच्चीस में होगा जनवरी या फरवरी में। नेक्स्ट ट्रेड है वेल्डर ट्रेड। वेल्डर में टोटल एक सौ उनतालीस सीट है, वैकेंसी है, और यहाँ पर इसमें कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं तो सोलह सौ निन्यानवे फॉर्म फिलअप हुए हैं वेल्डर में, और इसका भी एग्ज़ाम आपका जनवरी फरवरी 2025 में होना है। नेक्स्ट जो ट्रेड है वो है टर्नर का। इसमें टोटल वैकेंसी आपकी बयालीस है, फोर्टी टू, और इसमें टोटल फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं, नौ सौ तैंतीस फॉर्म फिलअप हुए हैं टर्नर ट्रेड में, और इसमें जो इसका भी जो एग्ज़ाम है वो जनवरी फरवरी 2025 में ही होगा। नेक्स्ट ट्रेड है सोलर टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल का है। इसमें टोटल जो वैकेंसी है वो थर्टी सिक्स है और इसमें फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं, पच्चीस सौ सत्ताईस फॉर्म फिलअप हुए हैं, और इसका एग्ज़ाम कब होना है, जनवरी फरवरी 2025 में होना है। नेक्स्ट ट्रेड है sewing technology. Sewing technology में टोटल चालीस सीट थी और इसमें फॉर्म आपके बहुत कम फिलअप हुए हैं, पाँच सौ इक्कीस फॉर्म ही टोटल फिलअप हुए हैं, जिससे आपका कंपटीशन थोड़ा कम हो जाता है। अगर आप अभी से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका यहाँ पर सिलेक्शन पक्का है। और यहाँ इसका एग्ज़ाम कब होगा, जनवरी फरवरी 2025 में भी इसका एग्ज़ाम भी होगा। ठीक है, तो काफ़ी समय भी मिल रहा है प्रिपरेशन के लिए, अपनी प्रिपरेशन और अच्छी कर सकते हैं। नेक्स्ट ट्रेड है प्लम्बर। प्लम्बर में टोटल अट्ठावन सीट थी और इसमें फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं, नौ सौ पैंसठ फॉर्म फिलअप हुए हैं और इसका एग्ज़ाम भी आपका जनवरी फरवरी 2025 में होगा। नेक्स्ट ट्रेड है मैकेनिकल मोटर व्हीकल यानी एम एम वी। इसमें टोटल इकहत्तर सीट थी और छः सौ तिहत्तर ही इसमें फॉर्म फिल हुए हैं, छः सौ तिहत्तर नहीं छः सौ इकहत्तर फॉर्म ही फिलअप हुए हैं और इसका एग्ज़ाम भी आपका पच्चीस जनवरी फरवरी 2025 में होना है। नेक्स्ट ट्रेड है आपका information and communication technology system maintenance का। इसमें टोटल जो वैकेंसी है वो फोर्टी सेवन है और इसमें फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं, छः सौ आठ फॉर्म टोटल फिलअप हुए हैं। इसका एग्ज़ाम भी जनवरी फरवरी 2025 में होना है। नेक्स्ट ट्रेड है इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक का। यहाँ पर सेवेंटी सिक्स टोटल सीट है और इसमें टोटल फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं, आठ सौ उनतालीस form, eight hundred thirty nine form total fill up हुए हैं और इसका एग्ज़ाम भी आपका जनवरी फरवरी 2025 में होना है। नेक्स्ट ट्रेड है ड्राफ्ट्समैन सिविल का। इसमें टोटल थर्टी एट सीट थी और इसमें टोटल फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं, छः सौ तैंतीस फॉर्म इसमें फिलअप हुए हैं ड्राफ्ट्समैन सिविल में और इसका एग्ज़ाम भी आपका जनवरी फरवरी 2025 में होना है। नेक्स्ट ट्रेड है आपका कॉस्मेटोलॉजी। कॉस्मेटोलॉजी में टो, टोटल जो सीट थी, वैकेंसी थी वो 43 थी और इसमें टोटल फॉर्म कितने फिलअप हुए हैं, 460 फॉर्म ही फिलअप हुए हैं, बहुत कम फॉर्म फिलअप हुए हैं। इसका एग्ज़ाम भी आपका जनवरी फरवरी 2025 में होना है। नेक्स्ट ट्रेड है कोपा यानी computer programmer and Computer operator and programming assistant का। इसमें जो नंबर ऑफ वैकेंसी थी 217 वैकेंसी थी और इसमें जो टोटल फॉर्म फिलअप हुए हैं वो इक्कीस सौ चौंतीस फॉर्म टोटल फिलअप हुए हैं और इसका एग्ज़ाम कब होना है, जनवरी फरवरी 2025 में होना है। ठीक है, अब यहाँ पर हम नेक्स्ट ट्रेड की बात करते हैं। नेक्स्ट ट्रेड कौन सा है? नेक्स्ट ट्रेड है फिटर। फिटर में टोटल ये नंबर साफ-साफ दिख नहीं रहा है। यहाँ पर टोटल दो सौ तिरसठ या दो सौ तिरालीस ऐसे ही कुछ है। तो इसका, इसमें टोटल जो फॉर्म फिलअप हुए हैं वो चौंतीस सौ इकहत्तर है और इसका एग्ज़ाम कब होना है, 26 जून 2024 को होना है। यानी कुछ ट्रेड का एग्ज़ाम इस साल हो जा रहा है 2024 में और कुछ ट्रेड जो हैं उनका एग्ज़ाम 2025 के स्टार्टिंग में होना तय हुआ है। नेक्स्ट जो ट्रेड है आर ए सी यानी refrigeration and air conditioning technician का, इसमें 134 टोटल सीट थी और इसमें 1203 फॉर्म फिलअप हुए हैं। इसका एग्ज़ाम आपका 27 जून को होना है, 27 जून 2024 को होना है। नेक्स्ट ट्रेड है इलेक्ट्रीशियन। इलेक्ट्रीशियन में जो टोटल फॉर्म थे, वैकेंसी थी वो 348 कुछ वैकेंसी थी और इसमें टोटल जो फॉर्म फिलअप हुए हैं वो अड़तालीस सौ तिहत्तर फॉर्म फिलअप हुए हैं और इसका एग्ज़ाम आपका 29 जून को होना है। नेक्स्ट ट्रेड है मैकेनिकल डीजल या जिसे डीजल मैकेनिक भी बोलते हैं, इसका एग्ज़ाम आपका आ, जो है 27 जुलाई को होना है और इसमें टोटल फॉर्म जो है वो एक हज़ार बहत्तर फॉर्म फिलअप हुए हैं। ठीक है, तो ये आपका रहा Exam Date. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।